नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कन्या राशि देवगुरु बृहस्पति का वक्री चाल 20 जून से 14 सितंबर 2021 आपके यह छह कार्य होकर रहेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं साल 2021 में देवताओं के गुरु देवगुरु बृहस्पति वक्री चाल अब चलने वाले हैं 20 जून से। जी हाँ दोस्तों, बृहस्पति के इस वक्री चाल का कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर किस प्रकार का प्रभाव पड़ेगा 20 जून से और 14 सितंबर 2021 तक के समयावधि में आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, 20 जून 2021 को देवगुरु बृहस्पति की वक्री चाल बदलने वाली है और वह कुंभ राशि में वक्री होने जा रहे हैं और कन्या राशि के जातकों आपके छठे भाव पे वक्री होने जा रहे हैं और अगले सतासी दिन तक यानी कि 14 सितंबर 2021 तक देवगुरु बृहस्पति 20 जून से लेकर 14 सितंबर 2021 तक रहेंगे, वक्री चाल रहेंगे, चलने वाले हैं। तो इसका कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर किस प्रकार का परिणाम देखने के लिए मिलेगा, इस वीडियो में आप जानेंगे। कन्या राशि वाले जातकों का पारिवारिक जीवन, आर्थिक जीवन, प्रेम संबंध, एजुकेशन, लव लाइफ, वहीं दाम्पत्य जीवन के साथ साथ कारोबार, बिजनेस, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, हेल्थ, स्वास्थ्य, एजुकेशन, विद्यार्थियों के लिए हर क्षेत्र के बारे में विस्तार से और बारीकी से जानकारी देंगे। तो कन्या राशि वाले जातकों, आपके ऊपर गुरु के इस वक्री चाल का प्रभाव किस प्रकार से मिलेगा, आज के इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले, क्योंकि आप अगर अधूरे में वीडियो छोड़ देंगे तो पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। इसलिए कन्या राशि के जातकों, वीडियो को जब पूरा देखेंगे तो पूरी जानकारी मिलेगी। और दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति हमारे जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह है, इसलिए आज की इस वीडियो काफ़ी खास रहने वाली है कन्या राशि के जातकों के लिए और महत्वपूर्ण भी रहने वाली है। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। और दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, ये जो राशिफल है ये आपके चंद्र राशि पर आधारित है, आप इसे इसी आधार पर देखें। और अगर आपकी चंद्र राशि नहीं पता है तो आप अपने नाम के आधार पर भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, सबसे पहले हम आपको देवगुरु बृहस्पति के बारे में जानकारी देंगे। बृहस्पति को नौ ग्रहों में गुरु की उपाधि प्राप्त है, यानी कि गुरु ग्रह को गुरु यानी देवताओं के गुरु हैं और मानव जीवन पर बृहस्पति का महत्वपूर्ण स्थान है। यह हर तरह की आपदा, विपदाओं और मानव रक्षा करने वाला ग्रह है। देवगुरु बृहस्पति का साथ छोड़ना अर्थात आत्मा का शरीर छोड़ देना जैसा है। पुराणों के अनुसार बृहस्पति यानी देवगुरु बृहस्पति समस्त देवों देवताओं के गुरु हैं। गुरु बृहस्पति सत्य का प्रतीक है, ज्ञान का प्रतीक है और धर्म का प्रतीक है। माना गया है कि बृहस्पति को ज्ञान, मान, सम्मान, विद्या का कारक माना जाता है। बृहस्पति बुद्धि और वाणी शक्ति का स्वामी भी माना जाता है। देवगुरु बृहस्पति महर्षि अंगिरा के पुत्र हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार देवगुरु बृहस्पति धनु और मीन राशि के स्वामी, तो वहीं कर्क राशि के में कर्क राशि में उच्च के होते हैं।
संसार के हर प्राणी में दो गुण होते हैं, एक अवगुण होता है, एक होता है गुण। तो गुण और अवगुण जिस प्रकार से होते हैं उसी प्रकार से ग्रहों में भी सभी ग्रहों में देखने को मिलता है गुण और अवगुण। यह बृहस्पति काफ़ी शुभ ग्रह माना जाता है, इसमें गुण कूट कूट कर भरा रहता है। यह बृहस्पति जातक की कुंडली में अगर शुभ स्थिति में हो तो जातक को शुभ सौभाग्य, लंबी आयु व धन लाभ प्रदान कराता है। व्यक्ति कभी झूठ नहीं बोलता, आंखों में चमक, चेहरे में तेज होता है। जातक अपने ज्ञान के बल पर दुनिया को झुकाने की ताकत भी रखने वाला होता है। ऐसे व्यक्ति प्रशंसक व हितैषी होते हैं। यदि जातक की कुंडली में देवगुरु बृहस्पति किसी पापी ग्रह से बैठ, किसी पापी ग्रह के साथ बैठे हों या फिर प्रभाव में हो या अशुभ संकेत देने वाले होते हैं, या फिर हो सकता है छः आठ बारह में हो, नीच के हों छः आठ बारह में भाव में बैठकर, तो फिर यहाँ पर देखिए अशुभ परिणाम भी देते हैं, जैसे कि ज्ञान की कमी, मान सम्मान में कमी, अनावश्यक दुश्मन पैदा होना, सांस और फेफड़ों की बीमारी, गले में दर्द, ये सब परेशानियाँ दे सकते हैं। आइए दोस्तों, कन्या राशि के जातकों, अब हम आपको बताते हैं कि कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर देवगुरु बृहस्पति का वक्री चाल किस प्रकार से 20 जून से लेकर 14 सितंबर तक का परिणाम देखने को मिलेगा कन्या राशि वाले जातकों के ऊपर। तो कन्या राशि के जातकों, आपके छठे भाव पर देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना, जो कि आपके छह कार्य पूर्ण कर रहे हैं, छह कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। कैरियर में उपलब्धि हासिल हो सकती है। कैरियर में आप तेजी से विस्तार करते हुए नजर आएंगे, रुके हुए कामों को पूरा करेंगे। अगर कोई काम आपका पेंडिंग था कन्या राशि के जातकों, तो आप 20 जून से लेकर 14 सितंबर 2021 तक के समय अवधि में उस काम को पूरा करने का प्रयास करेंगे। और यह समय आपके लिए गोल्डन पीरियड रहेगा, क्योंकि इसमें आपके बिजनेस व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी। रुका हुआ कार्य को पूरा करेंगे, बॉस और उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, इस दरमियान आपके सैलरी में वृद्धि के भी शुभ समाचार मिल सकते हैं। साथ ही आपका कोई पुराना कार्य रुका हुआ था वह कार्य होगा और किसी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफर आ सकता है। विदेश में जो कन्या राशि के जातक काम कर रहे हैं उन्हें अच्छे पद की प्राप्ति होगी। साथ ही उन्हें नए यानी नई जिम्मेदारी या फिर नए नौकरी की तलाश थी तो नई नौकरी मिल सकती है। बिजनेस व्यापार की बात करें तो कन्या राशि के जातकों, आपको इस देवगुरु बृहस्पति के वक्री चाल के कारण आपके बिजनेस व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी। धन लाभ हो रहा है, धन का बड़ा आपको लाभ होता हुआ दिखाई देगा, कई तरह के लाभ होंगे। और अगर कोई आपका बिजनेस व्यापार ठप पड़ गया था या किसी प्रकार मंदी की चपेट में आकर उसे बंद कर दिए थे या उसमें तेजी देखने को नहीं मिल पा रही थी, तो अब यकीन मानिए कन्या राशि के जातकों की आपका ये दूसरा कार्य पूर्ण होगा और तेजी से विस्तार करते हुए नजर आएंगे बिजनेस व्यापार में। और पिछले जो काफ़ी समय से आपने मंदी का दौर झेला उसकी भरपाई करते हुए नजर आएंगे। रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा, तो तीसरा कार्य आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन के रूप में मिलेगा और लॉटरी सट्टा से अच्छा खासा लाभ कमा सकते हैं। साथ ही चौथा कार्य आपका लोन के रूप में कार्य पूर्ण होगा, क्योंकि लोन आपने काफ़ी दिनों से ट्राई कर रहे थे, लोन मंजूर नहीं हो रहा था और अप्लाई भी किया था, तो कन्या राशि के जातकों लोन आपका मंजूर होता हुआ दिखाई दे रहा है 20 जून से लेकर 14 सितंबर तक के बीच में।
कन्या राशि के जातकों, इस समय आपके घर परिवार का माहौल काफ़ी अच्छा रहेगा, सुखदपूर्ण रहेगा। घर परिवार में सुखदपूर्ण के साथ साथ शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं। इस जून के महीने में आपके घर में कुछ शादी विवाह या फिर समारोह हो सकते हैं और सिंगल जातकों के शादी विवाह की चर्चाएँ भी हो सकती है। साथ ही आप अपने मनपसंद पार्टनर को तलाश कर रहे हैं तो आपको मिलने की संभावना है। सिंगल जातकों के लिए एक उनके जीवन में एक नया दोस्त आ सकता है, चाहे वो कॉलेज के रूप में हो या फिर आपके पड़ोसी या फिर आपके और भी क्षेत्र में हो सकते हैं। तो बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आपको मिलती नजर आएगी। आपके प्रेम संबंधों में मजबूती, एक साथ साथ एक दूसरे के नज़दीक रहेंगे, एक दूसरे का साथ मिलेगा। कन्या राशि के जातकों, यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति के वक्री चाल के कारण आपका यानी पर दाम्पत्य जीवन में काफ़ी नज़दीकियाँ बढ़ेंगी और पांचवा कार्य संतान के रूप में पूर्ण होगा। संतान के प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आपके घर में नन्हे मेहमान का आगमन हो सकता है और घर परिवार का माहौल तो अच्छा होगा ही होगा। आज वैवाहिक जीवन में भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा इन यानी बृहस्पति के वक्री चाल के कारण 20 जून से लेकर 14 सितंबर तक के बीच में दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे से कंधे से कंधे मिलाकर खड़े हैं, एक दूसरे का सपोर्ट मिल रहा है। कन्या राशि के जातकों, विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, सुकून भरा रहेगा, पढ़ाई लिखाई पर मन लग रहा है, पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद भी आ रहा है, ज्ञान की प्राप्ति होगी। और कुछ आप इसमें एक कंपटीशन या फिर किसी इंटरव्यू की तैयारी में जुटे हुए हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। अगर कोई खास रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे थे तो रिजल्ट आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई देगा। सेहत की बात करें तो सेहत संबंधी प्रॉब्लम दूर होगी। अगर आपके घर में किसी व्यक्ति के सेहत में नरमी थी तो सेहत के रूप में छठा कार्य पूरा होगा। सेहत अब आपका ठीक होगा, उत्तम रहेगा और घर परिवार में उत्तम सेहत का लाभ लेंगे। और जो अभी तक आपने डर और भय का माहौल था सेहत को लेकर कुछ बीमारियों की वजह से, अब उसमें आपको मुक्ति मिलेगी। तो कन्या राशि के को आपके छह काम भी पूरे होंगे। कुछ इंपॉर्टेंट काम, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक गतिविधियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, सामाजिक क्षेत्र में आपका मान सम्मान के साथ साथ प्रशंसक भी काफ़ी रहेंगे। कुछ ऐसे कार्य बिजनेस व्यापार में काम करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट फैसला या डिसीजन ले सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक स्थितियाँ रहेंगी। कन्या राशि के को इन स्थितियों का लाभ भी आपको उठाना है, इन स्थितियों से आपको भरपूर लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। और कन्या राशि के को इससे दरमियान आप नए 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 फैसला ले सकते हैं, नए फैसलों से आपको लाभ होगा। कुछ उन कार्यों को पूरा करेंगे जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग थे, तो इन क्षेत्रों से लाभ होगा। साथ ही साथ शादी विवाह की संपन्नता और आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण के साथ साथ आपके पार्टनरशिप में बिजनेस में अगर कोई काम या कोई धन को लेकर रुका हुआ था या किसी कारणवश, तो वो कार्य आपका भी पूरा होता हुआ नजर आएगा। यानी पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार में आप अच्छी खासी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे और उत्तम धन लाभ का यानी लाभ ले सकते हैं। तो नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति के साथ साथ नौकरी में आपको सैलरी के रूप में और उच्च अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा। इंपॉर्टेंट काम करेंगे, जो काम रुके थे पेंडिंग उन काम को करेंगे। और बिजनेस व्यापार में कोई इंपॉर्टेंट डील फाइनल हो सकती है जो आपका काफ़ी दिनों से रुका हुआ था, ये कार्य पूरा होगा और इस डील के फाइनल होने से आपकी आर्थिक स्थिति में मजबूती देखने को मिलेगी।
तो कन्या राशि के आपको अगर हम उपाय की बात करें तो आपको एक तो विष्णु सहस्त्र स्त्रोत का पाठ करना है, दूसरा आपको बृहस्पतिवार के दिन आपको एक लोटा जल में थोड़ी सी हल्दी, किशमिश और आप चने की दाल और गुड़ डाल के केले के पेड़ को स्नान कराएं और ओम राम ह्रीम सह बृहस्पति नमः इस मंत्र का जाप करें तो आपको लाभ होगा। और आप कोशिश करें कि बृहस्पतिवार के दिन केले का दान करें, चने की दाल का दान करें और पीले वस्त्र का दान जरूर करें, तो इससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ होगा। और गणेश भगवान को दूर्वा की माला बिल्कुल भी आप चाहें तो डेली पहना सकते हैं या बुधवार के दिन पहना सकते हैं। तो कन्या राशि के को ये था वक्री चाल, बृहस्पति के वक्री चाल के कारण आपको 20 जून से लेकर 14 सितंबर 2021 तक का राशिफल और आपको आपके छह कार्य पूर्ण होते नजर आएंगे। तो दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।